तो यहाँ पर पहला प्रस ने अंतराष्टे योग दिबस 2022 की थीम क्या थी? तो देखे प्रति वर्स अंतराष्टे योग दिबस 21 जून को मनाय जाता है तो 2022 में अंतराष्टे योग दिबस की थीम थी मानाप्ता के लिए योग तो इसका आंसर यह हुजाएगा देखे 2022 में ये आठवा अंतराष्टे योग दिबस मनाय गया है जिसकी थीम थी मानाप्ता के लिए योग यानि की योगा फोल हुमेनिटी और देखे बात करें पहली बार अंतराष्टे योग दिबस कम मनाय गया था तो 21 जून 2015 को मनाय गया था कोस नमबर दू है इसके बार दूसरे स्थान पर रहा महराष्ट महराष्ट ने इसमें 125 पदक जीते जिसमें 45 गोल्ड, 40 रजट और 40 काश से पदक सामिल है तीसे स्थान पर रहा करनाटक, करनाटक ने कुल 66 पदक जीते जिसमें 22 कोल्ड मेडल, 17 रजट पदक और 28 काश से पदक सामिल है और देखे खेलो इंडे यूथ गेम्स 2022 का आयुजन हर्याणा के पंचुकुला में अलाग अलाग स्थानों पर क्या गया था जो कि 4 जून से 3 जून तक आयुजित हुए थे इसके बार नेश्ट कोस सने 20 पर पिरती इस पर धात्मक सूचकांग 2022 यानि की बर्ल कॉम्पुटेटिवनेस इंडेक्स 2022 में भारत कौन से इस्थान पर रहा है तो इसका अंसर सी हो जाएगा 37 इस्थान पर बर्ल कॉम्पुटेटिवनेस इंडेक्स 2022 में भारत को 37 पर स्थान मिला है भारत पिछले बर्स यानि की 2021 में इसमें 43 पर था और अब 2022 में 37 पर आवे जाया है इस सूचकांग में गुल 63 देसों को सामिल किया गया था जिसमें से भारत को 37 पर आप्त हुआ है और इसमें पर थामिस्थान पर है डेनमार्क कोस्ट नमबर चार है महराष्ट के नए 20 बे मुख्य मंत्री कोन बने है तो देखे आप से भी जानते हैं अभी हाली में महराष्ट राज्य के बनाया गया है देखे इन्होंने 30 जून 2022 को नए मुख्य मंत्री के रूप में सफ़त ली है और महराष्ट के राज्य पर कोन ने तो बहुत सी कोस्यारी है इसके बार अगला कोस्ट से ने फेमीना मिस इंडिया 2022 का किताब किसने जीता तो देखे अभी हाली में फेमीना मिस इंडिया 2022 का किताब जीत लिया है इसमें ये इसका 58 वा संस्कान था फेमीना मिस इंडिया का जिसका ग्रेंट फिनाले 3 जुलाई 2022 को मुंबई के जीयो बर्ड कन बेंसन सेंटर मायुजित किया रह था और देखे इनसे पहले फेमीना मिस इंडिया 2022 कोन बनी थी तो मान सावरांसी बनी थी जो किते लंगाना राज्य की थी तो याद अपना है कि 2022 मिस इंडिया कोन बनी है तो करनाटक की सिनी सेटी बनी है इसके बाद अगला कोस्षा ने अड़तालिस बाद जी सेवन सिकर सम्मेलन 2022 कहां आईजित हुआ तो इसका अंसर भी हो जाएगा जर्मनी में तो देखे 2022 में अड़तालिस बाद जी सेवन सिकर सम्मेलन 26 जून से 28 जून तर जर्मनी के बावेरियन आलपसके स्लोस एलमोम आईजित किया रह था अब देखे किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था तो जर्मन चांसलर ओलाक स्कॉल्जों के द्वारा ये प्रस्तुत किया गया था और इस समय जर्मनी के राष्ट पती है फ्रेंक बार्टे रिस्टीन मेर देखे जी सेवन की बात करें तो इसमें कौन-कौन से देश सामिल है कनाड़ा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान, युनाइटेट, किंगड़म और सेंट राज्य है, अमेरिका और देखे इसी के साथ, जी सेवन सीकर संवेलन में एरोपिय संग भी प्रत्य निदित्व करता है और 2022 में इस जी सेवन सीकर संवेलन में भारत की प्रदार मंतरी नरेंदर मोधिजो को भी आवनतर किया गया था तो याद रखना है, कोसर नमबर साथ है, आईबी का नया निदिशक किसी नियुक्त क्या गया है तो देखे अभी हाली में आईबी यानि की इंटेलिजेंस ब्यूरो के नई निदिशक बने है तप गिलोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 में प्रथम इस्थान पर कौन सा सहर है तो इस कांसर डी हो जाएगा तेहरान सहर देखे तेहरान सहर ये इरान का सहर है जो की गिलोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 में प्रथम इस्थान पर है यानि कि दुनिया में सबसे अधिक रहने योग्य सहर कौन सा है तो इरान का तेहरान सहर है ये पर्थम स्थान पर है देखे इस इंडेक्स को Economist Intelligence Unit द्वारा जारी किया गया था जिसमें दुनिया के दुनिया भर के 173 सहरों को सांबर किया गया था तो देखे इस इंडेक्स में नई दिल्ली को 112 स्थान पर रखा विया है और मुंबई को 170 स्थान पर रखा विया है इसके वाद अगला कोश्चन है बिस्व निवेस रिपोर्ट 2022 में भारत को उनसे स्थान पर रहा है तो इसका अंसर भी हो जाएगा साथ वे स्थान पर तो देखे अभी हाली में अंक डा देख में साध्वे स्थान पर रखा विया है और इसमें प्रथन इस्थान पर है सैंक्त राज्ये अमेरिका इसके बाद अगला कोश्चन है फीपा अंडर 17 महिला बिसकब 2022 का यूजन बहरत में क्या जाएगा तो इसका आणसर डी हो जाएगा देखे इसका आज़न भारत मे 11 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक होगा और इसी के साथ बता दू फीका बड़कप 2022 का युजन कतर में होना है 21 नमबर से 18 दिसंबर तक तो याद रखना है इसके बाद अगला कोस्सा ने महात्मा गांधी राष्टे ग्रामिड रोजगार गारंटी होजना यानि कि मनरेगा के तहत लोकपाल के रूप में किसे निवक्त क्या विजाया तो इसका अंसरड़ी हो जाएगा एन जे होजा को तो देखे अभी हाली में मनरेगा के नई लोकपाल बने है एन जे होजा देखे बात करें मनरेगा की तो इसे दो फरवरी 2006 को शुरू किया गय था देखे पहले इसका नाम नरेगा था यानि की राष्टे ग्रामिर रोजगार गारंटी अदिनियम था लेकिन 2 अक्टूबर 2009 को इसे इसका नाम बदल कर मनरेगा यानि की महात्मा गांधी राष्टे ग्रामिर रोजगार गारंटी अदिनियम कर दिया था तो याद रखना है इसके बाद अगला कोश्चा ने किस देश ने चांद का बिस्व का सबसे बिस्तरत नक्सा जारी किया है तो इस का आम तरसी कि सत्य का ओर भी बारिकी से बेबन अब चीन ने किया है तो अब तक का सबसे अच्छा चंद्रुमा का नक्सा यानि की मैप किस ने जारी किया है चीन देश ने इसके बाद अगला कोश्चा ने कि यू एस बर्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2003 जारी की गई थी जिसमें भारते बिज्ञान सहस्थान बेंगलूरु को 155 बे स्थान पर रखा गया है दिखे इस रैंकिंग में भारत के 47 बिस्विद्हले को जगह मिले है जिसमें IISC बेंगलूरु को 155 बे स्थान मिला है IIT बॉंबे को 172 बा और IIT दिल्ली को 174 बिज्ञ्क मिली है और इसमें प्रिथमिस्थान पर है अमरीका का Massachusetts Institute of Technology तो याद रखना है इसके बार नेश्ट कोस से ने किस भारते को Asia पिरसांत विवाक का पिरमुक नियुक्त किया गया है तो इसका अंसर ए हो जाएगा क्रस्णा स्री निवासन को तो देखे अभी हाली में अंतराष्टे मुद्रा कोस की जो पिरमुक नियुक्त किया है देखे इन्होंने चांग योंग री का इस्थान लिया है इसके बार कोसर नमबर पंधर है भारत किस बरस पहला मानव अंतरिक्स मिसन गगनियान और साथ ही पहला मानव महासागन मिसन लौंच करने की घुसना की है तो इसका अंसर भी हो जाएगा 2023 में तो देखे भारत ने घुसना की है कि मैं 2023 में अपना पहला मानव अंतरिक्स मिसन जिसका नाम में गगनियान और इसके साथ ही पहला मानाव महासागन विसन लॉंच करेगा तो इस दोनों कब लॉंच किये जाएंगे? 2023 में इसके बाद अगला कोशन है निम्न में से किस राज्य में हाली में सुरक्साम मित्र प्रोजेक्ट लॉंच की गई है तो देखे ये जो सुरक्साम मित्र प्रोजेक्ट है ये किरल राज्य में लॉंच किया गया है तो इसका अंसर D हो जाएगा देखे ये जो सुरक्साम मित्र प्रोजेक्ट है यह एक बाहन निगरानी प्रणाली है जो किसी भी दुरवटना के मामले में संकट संदेश भेशता है तो ये लौंच किया गया है केरल में और केरल के मुख्य मंत्री कोन है? तो पिना राई बिजियन है इसके बद अगला कोर्सन है किस देश में दो बर्स के बाद सांगरीला बार्तक आयोजन किया गया है तो देखे, 2022 में इसके बद अगला कोर्सन है महराष्ट के राज्य पाल भहत सिंग कोस्यारी ने किसे डॉक्ट रेट की मानद उपादी से सम्भानित किया है तो इसका अंसर ए हो जाएगा रतन टाटा को तो देखे, पिर से दुद्ध्योग पती रतन टाटा को अभी हाली में जो महराष्ट के राज्य पाल भहत सिंग कोस्यारी ने रतन टाटा को डॉक्ट रेट की मानद उपादी से सम्भानित किया है तो याद रखना है इसके बात कॉसन नमर 19 है किस राज्य के किसोर राहूल स्रीबास्तब भारत के 74 वे ग्रेंड मास्टर बने हैं तो देखे, भारत के 74 वे ग्रेंड मास्टर बने हैं किसोर राहूल स्रीबास्तब तो ये किस राज्य के हैं तो ये तेलंगाना राज्य के हैं तो इसका अंसर डी हो जाएगा देखे इटली में नोवे केटो लीका सतरणजी मौतसव 2022 के दुरान इन्होंने लाइफ एड़े रेटिंग में 2500 एलो पॉिंट्स की बाधा को तोड़कर ये भारत के 74 बेग्रेंड मास्टर बने हैं और देखे इनसे पहले जनवरी 2022 में भारत के 73 बेग्रेंड मास्टर कोन बने थे तो भारत सुब्र मस्णियम बने थे और अब 74 बे गिनेंड माश्टर बने हैं तेलंगान राज्यें के किसोर राहुल स्रीवास्तव तो याद रखना है इसके बाद अगला कोश सरे है कि सहर में भारत का पहला केंदरी किरत AC Railway Terminal जिसका नाम है सर एम विस्ब सरया Railway Terminal सुरू क्या विया है तो इस कांसर जी हो जाएगा बेंगलूरू में तो देखे करनाटक के बेंगलूरू में भारत का पहला केंदरी किरत AC Railway Terminal जिसका नाम है एम विस्ब सरया Railway Terminal सुरू क्या विया है तो याद रखना है इसके बाद कोशन नमर 21 है किस सहर में भारत की पहली Display Fabrication Unit स्थापित की जाएगी तो भारत की पहली Display Fabrication Unit स्थापित की जाएगी हेदरवाल सहर में तो इसका अंसर डी हो जाएगा दिखे इस यूनिट को 24,000 करोड रुपे की निवेश से स्थापित की जाएगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही आप चलिए आज के कोशन देख रहेते हैं जिसका अंसर आप उनीचे कमेंडोक्स में बताना है तो आज का प्रस ने 15 माई 2022 को किस ने तुरूपरा के नए मुख्यमंतरी के रूप में सफ़द ग्रान किया है तो इसका अंसर आप उनीचे कमेंडोक से बताना है कि अभी हाली में तुरूप राके नए मुख्यमंतरी कौन बने है दिखे ये कोशन मैंने इससे पहले के वीडियो में करवा दिया था यानि किससे पहले मैंने आप तक के 2022 के सभी राज्यों के मुख्यमंतरी और राज जपाल का एक पूरा अपडेट वीडियो अप्डिलोड किया था अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को लाइक प्लेलिस्ट मिल जाएगी आप बहां से जाकर 2022 के सभी महत्तपॉंट टोपिक्स के वीडियो देख सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मिद करते हैं आपको वीडियो पसंद आओ और आपको वीडियो अच्छा लगाओ आपके लिए हैल्फ लो तो फिलीज वीडियो को लाइक और सेर करना साथ ही चैनल को भी सस्काइब कर लेना पसे लिमन देने से बीडियों